देखिए दोस्तों लास जो relational operators हमने देखे थे उस program में मैं आपको not equals to यह बतला ना भूल गया था तो उसको अब फिर से हम recall कर लेते तो आखरी statement हमने लिखा है printf a not equals to b तो यह condition हमारी true है one not equals to b तो अब इसको देखिए compile करते हैं run करते हैं तो देखिए a not equals to b one आ रहा है means आपको statement वो true है